जै शिरी राम मैं डॉक्टर अंकेत्यागी आपका अपना अस्रोलजर निम्रोलोजिस्ट लाल किताव इन वास्तू कंसल्टेंट आप सभी का फिर से स्वागत करता हूँ आपके सपने बेहत खास कारेकरम बाग्य दरपन उम्मीद की किरण में जहां आपके समक्ष रो जाना लेकर के आजिर होते हैं आज का राशी फलर पन्चांग और भी बहुत सारी वीडियोज आज फिर से आपकी सेवा में प्रस्तोत हैं आज का राशी फलर पन्चांग लेकर के शुरूआत करेंगे हमेशा की तरह सरप्रतम बात होगी आज के पंचांकी बात करेंगे आज के राशी फलकी मैं इस राशी से लेकर मीन राशी तक कैसा बीतेगा आज का दिन कुछ कामों में रुकावटें आ सकती हैं मैनत थोड़ी ज्यादा रहेगी जॉब स्विच करने का मन भी बन सकता है लेकिन सोच समझ कर फैंस ला लें किसी काम या बात में जल्दबाजी करने से नुकसान होगा सेहत को लेकर साफधान रहें आज आप नया वीकल मोबाइल खरीदने का मन भी बना सकते हैं पैसे और सेविंग के मामले में दूर स्थान के किसी वेक्ती से सला ले सकते हैं निवेश ये खर्चों को लेकर भी बाचीत हो सकती है पार्टनर का मून अच्छा रहेगा दामपत्य जीवन सुक में रहेगा वेश राशी वालों को आज की सला निजी नौकरी कर रहे है लोगों को काम का बोज तो जादा रहेगा लेकिन इस समय की मेनत आपकी तरक्किय प्रमोशन दिला सकती है आपको शुबरंग रहेगा आपके लिए गुलाबी और शुबंग रहेगा पाँच विशव राशी खुद पर अति आत्म विश्वास करने से बचें यदि साफधानी से चलेंगे तो शत्रू भी मित्र बन जाएंगे इनकम में बढ़वत्तरी होगी धन्लाब मिलने के यॉग बन रहे हैं मन में धार में गतविधी करने की इच्छा जागरत होगी लंबी ट्रैवलिंग के योग बनेंगे विरोधियों से सावधान रहना बहुत जरूरी होगा शादी शुदा लोग अपने गरस्त जीवन को लेकर थोड़े से परशान महसूस रहेंगे करेंगे खुद को परशानियां में डाल कर रखेंगे खुद को क्योंकि जीवन साती का बरताव आज उनकी समझ से परे होगा लेकिन प्रेम जीवन बिता रहे लोग आज बेहत खुश नजर आएंगे आपके और आपके प्रियतम के बीच गनिश संबंदों में गनिश्टता आने वाली आज मृषवराशी वालों गवाज की सला कारवारियों के लिए आज के दिन अच्छे संकेत लेकर नहीं आ रहा है पैसो के लिंदेन को लेकर मुख्य रूप से सावधानी बरते हैं क्योंकि कोई आपको चूणा लगा सकता है आज यदि ध्यान नहीं दिया तो बड़ा नुकसान हो सकता है इसलिए पहले से ही सचेत रहें शुबरंग रहेगा भूरा और शुबरंग रहेगा तीन विथुन राशी आज आपके सुक सुवधाओं में बड़ा उत्री होगी विद्यार्थियों को बहनत करनी पड़ सकती है नोकरी में अधिकार प्राप्त हो सकते हैं प्रतिष्ठा बढ़ेगी कोर्ट कचेरी तता सरकारी कार्यालों में रुके काम पूरे होंगे परवारिक परिश्रम या परवेश में परिश्रम की मैं बात करूं तो लगा रहेगा काफी समय से लंबित कार्या पूर्ण होगे आज परवार के सदर्श्चों की संगती में की गई यात्रा बहुत सुव फलदाई और बहुत मंगलकारी होने वाली है आज का दिन आनंद पूर और लास पूर बन सकता से बीतेगा आपका व्यक्तित्व और शम्ताय आज विक्सित हो सकती है स्वास्तिक अनुसार आज का दिन आपके लिए अच्छा नहीं है और कोई दुरगटना भी हो सकती है बिजली की चीजों में सावधानी बरते हैं और उनसे दूरी बना कर रखें शुबरंग रहेगा ग्रे और शुबंग रहेगा तो करक राशी अचानक धनलाब हो सकता है रुगा हुआ पैसा मिलने के योग है पैसों के मामले सुलट सकते हैं दोस्त आपको समश्चाओं से बाहर निकालने में मदद करेंगे कामकाट से संबंदित अच्छे और व्यवारिक आइडिया आपके दिमाग में आएंगे किसी भी अन्यमन को जल्द ही सुलटाने की कोशिश करें व्यवार को शलता सेहन शक्ती से काम लेंगे तो जारतर मामले खुद ही सुलट जाएंगे करक राशी वालों को आज की सला शादिशोदा लोग अपने पार्टनर के लिए कुछ नया करने का प्रयास करें जो बहुत दुनों से आपके रिष्टे में दूरी थी वो खत्म हो जाएगी प्यार बढ़ेगा शुबरंग रहेगा आपके लिए मैरून और शुबंग रहेगा आपके लिए साथ सिंग राशी संतान को लेकर आज कोई बड़ा फैंसला लेंगे विरोधियों पर आज अपनी उपस्तितिया आप दर्ज करा पाएंगे प्रतियों की परिक्षाओं के लिए आज का दिन अच्छा है अच्छे भोचन का पी आनंद लेंगे अच्छे खान पान का अनंद लेंगे आज आब लेकिन ध्यान से खाये समल कर खाये काम के सिलसले में दिन सामाने रहेगा सिंग राशी वालों को आज की सला बहुत ज़्यादा समय यदि आप सोशल मीडिया पर वैतीत करते हैं तो थोड़ा सा कम करें क्योंकि सोशल मीडिया के ही किसी व्यक्ति से आज आपकी अन्बन हो सकती है आपको परवार का पूरा सायोग मिलेगा और उसने ही मिलेगा कारियों में आ रहे ही रुकावटें दूर होंगी नई नौकरी के ओफर मिलें तो उस पर पूरी तरह व्यवारिक डंग से विचार करें बिगडे काम बनाने में पूरी ताकत लगाने का समय है आज के दिन आप अपने साथियों को फाइदा पहुचा सकते है आएके नई श्रोत विक्सित होंगे आज दुकान, मकान से संब्धित प्रॉपर्टी में निवेश का योग है सिक्षा, बिजनेस, नौकरी, अमेहत्पूँ, काग्जा से जुड़ी आत्रा हो सकती है शुरू कर दें बस एक बार, आप अभी तक वेट कर रहे हैं शुरू करने का, वो शुरू कर दें फाइदा होगा, आज आप अच्छा महसूस भी करेंगे सामुइक और समाजिक कारियों के लिए दिन अच्छा है परवार के जादतर काम आपको ही निप्टाने पड़ेंगे दोस्तों के साथ समय भी अच्छा बीतेगा कोई अगर निवेश की इन्वेस्मेंट की योजना बना रहे हैं तो अभी के लिए टाल दें उधार दिया गया पैसा मिलेगा थोड़ा समय लगता हो दिख रहा है भी ओफिस और बिजनस में जो फैसले आप लेंगे वो आपको फाइदा देने वाले होंगे बविश्यम है तो लाराशी वालों को आज की सला पैसे कहीं निवेश कर रखे हैं तो वहाँ से अपैक्षित लाब मिल सकता है लेकिन धहरेय से काम लेना हुआ व्यापारी वर्ग के लिए अगर मैं बात करूँ तो रणनीती बनाने में समश्या होगी प्रतिदोंदों की चुनोतियों का सामना करना पड़ेगा शुबरंग रहेगा आपके लिए अज का दिन बेहत अच्छा है लेकिन आपको काफी ट्रेवलिंग करनी पड़ेगी आज बागदोर में गुजरेगा आज का दिन को मिला करके हैं तो इनकाम अच्छी रहेगी और थोड़ा ध्यान दे परवार्ग जीवन खुश्यों से बढ़ जाएगा रश्यक राश्यवालों को आज की सला नोकरी कर रहे हैं लोगों को कुछ समय के लिए काम का बोज थोड़ा जादा दिखाई देगा जौब को लेकर खुश नहीं रहेंगे नोकरी बदलने का विचार भी मन में आसकता है लेकिन बदलाव अभी आपके लिए अच्छा नहीं है जहां है वहीं रुकें अभी शुबरंग रहेगा आपके लिए सफेद और शुबंग रहेगा आठ धनुराशी मकान यह भूमी से संबंदित दस्तावेजों की कारेवाही आज ना करें बहुतिक सुख प्राप्ती संबंदित वस्तूओं के क्रिया की और आप आकर्शित हो सकते हैं विदेशी यात्रा अमल में आ सकती है उच्छ पदादिकारियों का प्रोच सहन आपका उत्सा बढ़ाएगा अगर आप किसी नए बिजनस की शुरुआत करने की सोच रहे हैं तो उसमें आपको सफलता मिलेगी मन परसन न रहेगा अध्यात्मिक तरक्की भी आज होने वाली है धनलाब के लिए किये गए सभी परियाज सफल रहेंगे धनलाउ राषिवालों को आज की सला पुराने काम को निप्टाने के बाद फाइदा मिलेगा नया काम शुरू करने के बजाए पुराना काम अपना समेटने पर ध्यान दें तो अच्छा रहेगा, जो लोग आविवाहित हैं उनके लिए दिन अच्छा रहेगा, दूसरों से आगे निकलने की इच्छा तेज रहेगी, मकर राशिवानों को आज की सला यदि किसी के साथ प्रेम संबन्द में है, तो आज के दिन किसी अपने से इस बात को साजा कर सकते हैं उनके द्वारा आपकी साहता भी की जाएगी और दोनों के बीच रिष्टों में मजबूती आएगी परिस्तियां आपका ध्यान कीचेंगी, परवार के लोगों को आपकी जरुवत होगी आज अच्छे पकवान का अपानंद ले सकते हैं, घर में कुछ रिष्टतानों का आना जाना भी लगा रहेगा जिससे घर में काफी रोनक रहने वाली है, भागे प्रवल रह सकता है आज इसलिए कोशिश करें, आपका confidence बढ़ा हुआ रहेगा तो आप बड़े-बड़े काम करने की सोचेंगे लेकिन थोड़ा सा patience level अपना बना करके रखना है, क्योंकि काम हलका सा टक सकता है दीरज रखें, काम के सिलसले में आज कर दिन थोड़ा सा कम जोग है इसलिए अपने काम पर थोड़ा ध्यान दें, शादिशुता लोग गरस जीवन से संतोष्ट रहेंगे और जीवन साती को अपने office की बातें भी discuss करेंगे प्रेम जीवन बिता रहें लोग आज आनंदित रहने वाले हैं कुमराशी वालों को आज की सला मीडिया पत्रकारिता के छेत्र में यदि पढ़ाई कर रहे हैं तो आज के दिन आपको कुछ अच्छे जौब offers मिल सकते हैं लेकिन ध्यान नहीं दे पाने के कारण आपके हाथ से निकल भी सकते हैं इसलिए आख कान दोनों खोल कर रखें शुबरंग रहेगा नीला और शुबरंग रहेगा चार मीन राशी आज सरकारी लाप की उम्मीद रख सकते हैं गिरस्त जीवन में सुक्षांती बनी रहेगी आए अच्छी रहेगी स्वरोजगार में लिप्त जातक एक आकरशक सोदे को अंतिम रूप प्रदान कर सकते हैं नोकरी ये कारोबार से जुड़ी नई बाते हैं पता चल सकती है आपको संतुलान बनाए रखना होगा परवारिक और पेशेवर जीवन में परफेशनल और परसनल लाइफ में परवारिक सतच्चों के साथ सामन जस्ते बना रहेगा आज पुराने दोस्तों से बिलने का मौका मिलेगा सोचे हुए कारे पूर्ण हो जाएंगे में राशी वालों को आज की सला सरकारी करमचारी अपने सीनियर रदकारियों के साथ सामन जस्ते बना कर रखे हैं अन्य था वो आपसे करोधित हो सकते हैं शुबरंग रहेगा पीला और शुबंक रहेगा नो यती बात आज की राशी फलकी में शासी से लेकर मीन राशी तक कैसा भीते हैगा आपका आज का दिन यदि आपको हमारी वडियो पसंद आती है तो आप मारा यूट्यूब चैनल जरूर सब्स्राइब कर लें और बैल आइक अन दबाना बिलकुल न भूले अगर आप ये वडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारा फेस्बुक पेज लाइक और फॉलो जरूर कर लें हर विडियो को ज़्यादा लाइक करें शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं कि आपको ये वडियो कैसी लगी फिर मिलेंगे नई जानकारे के साथ नई वडियो के साथ तब तक के लिए आप सबको मेरी तरफ से जै शरी राम